डियर स्टुडेंट ये हमारा नंबर वर्क है जो के फिव स्टेंडर्ड का है इससे पहले भी हमने नंबर वर्क किये हैं और ये बहुत ही पॉर्टिंग शेप्टर है हमारा इवन हमने इंग्लिश में गोल्डन फैदर दा गोल्डन फैदर जो पड़ा था वो भी नंबर वर्क से रिलेटेड था जिसमें 99 गोल्ड कोईस, 21 पर्ल्स नेकलेस इस तरह से दिया गया था यहां आप देख सकते हैं 1200 आपको नंबर दिये पर दिये हैं इन में से आपको कोई भी नंबर लेकर एक सेंटेंस बनाना है जैसे हम यहां पढ़ते हैं look, listen and read aloud with me, select any one number and frame a sentence about it, यहां से आपको कोई भी एक नंबर सेलेक्ट करना है और आपको उसको उसको इससेंटेंस भी यूज करना है यहां से हमको बिकना है जैसे हम 123 लिखते हैं, हमको words में लिखना है, जैसे यहां पर one लिखा है two, अगर हम two को लेते हैं, आई बसमज में यहां से हमको कोई भी एक number select करना है, यहां देखो जुमले बनाएं गए है, they had two daughters, यहां आप चेंज कर सकते हैं, they had two houses, आई बसमज में इस तरह आप इन numbers को यूज करते ह which sentences ready करेंगे, January has 31 days, a spider has 8 legs, there are 7 days in a week, there are 88 pages in the book, my brother made 54 runs yesterday, इस तरह आप कम से कम इस में extra 5 sentences बना कर हमको send करेंगे, उसके आगे है, read aloud, आपको ब्लंद आवाज में इन numbers को पढ़ना है, जैसे 100, repeat करो, 100, second है, 1000, 1000, okay, next है, 10,000, 10,000, next, a hundred thousand, उसको 1 lakh भी कहते है, 1 lakh, उसके बाद है, a million, 10 lakh, फिर है 10 million, 1 करोर, अब यहाँ पर आप देखेंगे, बुक के अंदर आपको हमवद दिया गया है, 1 to 100, जो numbers है, उसका एक बड़ा सा आप चार्ट बनाएंगे, जिसमें 1, 2, 3 नहीं लिखना है, words में लिखना है, O, N, E, 1, T, W, 2, T, H, R, 3, T, H, R, E, 3, इस तरह आपको 100 तक उनके चार्ट में लिखना है, उसके एक बड़ा सा चार्ट बनाना है, अब देखेंगे, आपर, think of larger numbers and make suitable sentence, आपको बड़े से बड़े नंबर को यूज करते हुए sentence बनाना है, there are 365 days in a year, एक साल में 365 दिन होते हैं, हम पढ़ते हैं अक्सर, हाँ, my mother bought a table of 5,000 रुपीज, अब मी ने 5000 का एक table लाया है, तो आप जिगा भी, my father bought a cupboard for 10,000 रुपीज, इस तरह आप चेंज करके sentence को बना सकते, there are millions of stars in the sky, आपने देखा होगा, क्या आस्मान में लाखों करोडों, क्या हैं, तारे हैं, जिनको हम गिन नहीं सकते हैं, क्या से ज्यादा तादाद वाले जूले आपको रड़े करना है, यह unit 1 का page number 7 था, number work, very important है यह, आपको इसके होग practice करनी है, और लिखना भी है, बार बार repeat भी करना है, ओके, प्लादा प्लादा आस्मान में में लाखे ?